हेलो सिविल इंजीनियर्स, मैं हूं अहमद हुसैन और मैं आपके सामने लेकर आ गया एक और बहुत शानदार सा वीडियो। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Over Head Tank की, और Over Head Tank के अंदर किस तरह से यहाँ पर हमें फाउंडेशन की कॉन्क्रीटिंग जो है वो किस तरह से हमें निकालनी है, उसकी क्वांटिटी किस तरह से निकालनी है, वो आज हम इस सेशन के अंदर देखने वाले हैं। तो चलते हैं इस सेशन के अंदर और इस सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर एक हमारा Over Head Tank की ड्राइंग है। जिस तरह से आप देखोगे यहाँ पर पूरा एक Over Head Tank की हमारी ड्राइंग है, और यहाँ पर आप सामने देखोगे तो यहाँ पर आपको एक पूरा प्लान दिख रहा होगा। जैसे कि मैं आपको थोड़ा सा जूम करके बताना चाहूंगा कि यहाँ पर आप देखोगे तो ये आपको एक को पूरा प्लान दिखेगा आपको। ये पूरा पार्ट है मेरा एक फाउंडेशन का प्लान है दोस्तों। तो ये बेसिकली मैं बता चुका हूं, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है, ये इसका जो प्लान है किस तरह से हमने रीड आउट करना है, जो फुटिंग है किस तरह से, ये जो हमारी फुटिंग है, ये जो आप फुटिंग्स देखोगे ये इसको किस तरह से रीड आउट करनी है, ये बेसिकली क्या है, तो ये इसके ऊपर मैं एक अच्छे से पूरा डिटेल पे ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं। अगर आपको वो वीडियो देखना है, समझना है, तो आपको आई बटन के अंदर वो वीडियो जरूर यहाँ पर मिल जाएगा। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि जो प्लान है हमारा दोस्तों, ये वाला मेरा प्लान है, ठीक है, ये हमारा पूरा प्लान हो जाएगा जिस तरह से आप देखोगे, ठीक है। अब इसके अंदर और इसी प्लान का दोस्तों जो सेक्शन दिया हुआ है वो हमें यहाँ पर दिया हुआ है, ये मेरा पूरा उसका सेक्शन हो जाएगा। अब हम इसको थोड़ा सा समझते हैं कि बेसिकली इसके अंदर क्या चीजें दी हुई हैं, ठीक है। तो जैसे कि इसके अंदर आप देखोगे कि जो मेरी फुटिंग होगी दोस्तों, ये मेरी एक हमारी पूरी सर्कुलर हमारी ये फुटिंग होगी। इसके अंदर हम सर्कुलर राफ्ट भी इसको कहते हैं, ठीक है। तो ये हमारी पूरी एक सर्कुलर फुटिंग होगी, जो कि मैं आपको ऑलरेडी भी बता चुका हूं लास्ट वाली वीडियो के अंदर किस तरह से ये बेसिकली दिखती है, या मैं आपको बता भी देता हूं कि वो किस तरह दिखेगी, आगे हम इस वीडियो के अंदर देखेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों, ये वाला जो आप पार्ट देख रहे हो, ठीक है, हम बात करें इसका, इसके अंदर कुछ हमारे डायामीटर्स भी दिए हुए हैं, वो भी हम इसके अंदर देखेंगे कि जिस तरह से आप देखोगे यहाँ पर हमने इसको कर रखा है इस तरीके से, ठीक है। तो ये वाला दोस्तों जो पार्ट है मेरा, ठीक है, जो बाहर वाला पार्ट है, तो उसको अगर आप देखोगे तो वो मुझे कितना दे रखा है, यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ से लेकर ये वाला पार्ट से लेकर जो मेरा डाया दिया हुआ है वो हमें एटी नाइन हंड्रेड दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। आउटर वाला जो डाया है, जैसे कि आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो पूरा डाया है दोस्तों वो हमें कितना दे रखा है, एटी नाइन हंड्रेड हमें यहाँ पर दे रखा है। और उसी के साथ साथ अगर यहाँ पर हम अंदर वाली की बात करें, क्योंकि हमें यहाँ पर फुटिंग लगाना है, अब आप देखोगे तो जो मेरी फुटिंग का पार्ट है वो कुछ मेरा इस तरीके से आ रहा है, ठीक है, इस तरीके से हमारी फुटिंग आ रही है, ठीक है।
सर्कुलर के अंदर। तो अगर आप देखोगे तो अगर हम यहाँ पर अब इसका अंदर का भी डाया होगा दोस्तों, तो अंदर के डाया की अगर हम बात करें तो वो किस तरह से होगा, वो हमारा अंदर का डाया ये वाला हो जाएगा, जो कि हमारा कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा फिफ्टी वन हंड्रेड हमारा हो जाएगा, ठीक है। ये मेरा एक अंदर का डायामीटर हो जाएगा पूरा, ठीक है, जो कि हमें यहाँ पर दिया हुआ है फिफ्टी वन हंड्रेड, ठीक है। ये आप देखोगे तो ये मेरा जो डाया दिया हुआ है दोस्तों, ये हमारा फिफ्टी वन हंड्रेड का डाया दिया हुआ है। और उसी तरीके से अगर हम बात करें, अगर हम इसके अंदर प्लान के अंदर हम बात करें तो यहाँ पर आपको सिंपली दिख जाएगा इसका जो डाया है वो हमारा फिफ्टी वन हंड्रेड का है। अब इसके अगर हम जो हमारी राफ्ट बीम होती है, राफ्ट बीम से अगर हम उसका डायामीटर देखते हैं तो हमें कितना मिलता है वो भी हम देख लेते हैं, जो कि हमें यहाँ पर दिया हुआ है कितना। जैसे कि मैं आपको बताऊं, पहले राफ्ट बीम का सेंटर हमारा ये वाला पार्ट हो जाएगा, ठीक है। इसको हम कुछ इस तरीके से कर लेंगे, क्योंकि कॉन्क्रीटिंग निकालने से पहले ये चीजें समझना दोस्तों काफी जरूरी हो जाता है। तो इसको हम इस तरीके से पूरा, जैसा पिंक कलर से जो आप देखोगे, ये मेरा सर्कुलर राफ्ट रिंग बीम दिया हुआ है। अब इसका दोस्तों जो हमारा डाया दिया हुआ है वो हमारा कितना दे रखा है, वो हमारा सेवेंटी टू हंड्रेड दे रखा है डायामीटर। जिस तरह से आपको यहाँ पर आप इजीली देख रहे होगे सेवेंटी टू हंड्रेड का मेरा डाया। तो हमारे पास तीनों डाया आ चुके हैं। एक हमारा जो आउटर डाया दोस्तों वो मेरा कितना है, वो मेरा एटी नाइन हंड्रेड आउटर का डाया। इनर के डाया की हम बात करें तो फिफ्टी वन हंड्रेड है। और अगर हम सर्कुलर राफ्ट रिंग बीम की हम बात करें तो यहाँ पर मेरा सेवेंटी टू हंड्रेड हमारा हमारा यहाँ पर डाया आ जाता है। तो दोस्तों अब मैं समझाना चाहूंगा कि ये बेसिकली अगर जब हम कॉन्क्रीटिंग करेंगे, क्योंकि कॉन्क्रीटिंग समझने से पहले उसको इमेजिनेशन करना या वो बनती कैसे है, किस तरह से वो बनेगी, वो जानना काफी ज्यादा जरूरी हो जाता है। तो मैं आपको उसी तरफ लेके लेके चलता हूं। उससे पहले आपको यहां पर देखना होगा कि जो हमारी फुटिंग होगी दोस्तों, तो ये वाला पार्ट जो होगा ये मेरा खाली होगा, यहाँ पर किसी भी तरीके का कुछ भी कॉन्क्रीटिंग नहीं होगा, जो आप इनर डाया की आप बात कर रहे हैं, ठीक है। जो हमारा कॉन्क्रीटिंग होगा वो हमारा इस वाले पोर्शन के अंदर होगा, ठीक है। इस वाले पोर्शन के अंदर मेरा यहाँ पर कॉन्क्रीटिंग होगा, जो कि आप देखोगे कि ये वाला जो पार्ट है मेरा सिक्स हंड्रेड है, ठीक है। तो अगर आप देखोगे तो इसका मतलब क्या है, ये मेरा पार्ट सिक्स हंड्रेड हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों मेरी रिंग बीम आ रही है फाइव हंड्रेड की, तो ये मेरी रिंग बीम फाइव हंड्रेड की आ जाएगी। और यहां से लेकर यहां तक, यानी कि जो इसका ये वाला पार्ट हो जाएगा उसके अंदर साइड की अगर मैं बात करूं तो ये मेरा एट हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से दिया हुआ है, ठीक है। अगर आप उसका उधर साइड जाओगे तो ये वाला पार्ट दोस्तों मेरा एट हंड्रेड हो जाएगा, जैसे कि आप ये देखोगे एट हंड्रेड यहां से लेकर यहां तक का। फिर उसके बाद ये वाला पार्ट मेरा दोस्तों फाइव हंड्रेड हो जाएगा, ये वाला। और उसके बाद उसका जो आप ये लास्ट वाला पार्ट देखोगे तो ये मेरा कितना हो जाएगा, ये मेरा सिक्स हंड्रेड हो जाएगा।
ठीक है। तो कुछ ये इस तरीके से दी हुई है। मैं लेके चलता हूं आपको मेन साइड पे कि किस तरह से ये बन के तैयार होती है और किस तरह से हमको ये दिखती है, वो उसके ऊपर हम यहाँ पर बात करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप इस Over Head Tank की ड्राइंग में देखोगे कि कुछ हमारा इस तरीके से ये बनाया जाता है कि यहाँ पर जो अभी मैंने आपको बताया कि ये वाला जो पार्ट आपने देखा है ये मेरा पार्ट सिक्स हंड्रेड का हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। ये वाला पार्ट हमारा फाइव हंड्रेड की जो बीम है वो हो जाएगी और उसी के साथ साथ ये जो मेरा पार्ट है ये मेरा एट हंड्रेड का हो जाएगा, ठीक है। उसकी अगर हम दूसरी साइड चलें, अगर मैंने आपको बताया था जो मेरा फिफ्टी वन हंड्रेड था, अगर आपको याद हो कि अभी हमने जो डाया की बात करी थी वो फिफ्टी वन हंड्रेड था, तो ये मेरा फिफ्टी वन हंड्रेड हो गया था, ठीक है। अब इस पार्ट का डाया से लेकर सेंटर तक अगर हम देखें तो हमने उसको सेवेंटी टू हंड्रेड समथिंग देखा था, ठीक है। और जो हमारा बाहर का जो मेरा डाया था, आउटर से आउटर का दोस्तों जो डाया था वो मेरा कितना था, वो हमारा एटी नाइन हंड्रेड डाया था, अगर मैं सारी चीजें एम एम में बात करूं तो, ठीक है। तो ये पार्ट मैंने थोड़ा सा रिवाइज करवा दिया आपको जो हमने उस ड्राइंग के अंदर देखा था। आगे चलते हैं, मेन मुद्दे पे आते हैं कि इसकी कॉन्क्रीटिंग है दोस्तों वो किस तरह से निकालनी है। तो दोस्तों यहां पर आप देखोगे कि यहां पर हमारे कुछ अलग अलग पार्ट्स में हमें यहाँ पर इसको डिवाइड करना होगा। कुछ पार्ट्स को हमें रेक्टेंगुलर के अंदर करना होगा, कुछ को हमें यहाँ पर ट्रायंगल के अंदर पार्ट में डिवाइड करना होगा। फिर उसके बाद उसमें हम उसका जो सेंटर होता है, यानी कि क्योंकि यहाँ पर सर्कुलर है तो यहाँ पर हमें रेडियस के थ्रू ही सारी चीजें या डायमीटर के ही हेल्प से हमें सारी चीजें कॉन्क्रीटिंग यहाँ पर हमें करनी होंगी। चलते हैं आगे इस सेशन के अंदर। तो दोस्तों हम आगे बात करते हैं, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि यहाँ पर हमें अलग अलग तरीके से यहाँ पर हमें इसको डिवाइड करना होगा। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं इसमें कि अब आप देखोगे नीचे साइड यहाँ पर ये जो पूरा पार्ट है, अब हमें कहाँ कौन सी हमें कॉन्क्रीटिंग निकालना है, हमें कौन से वाले पार्ट की कॉन्क्रीटिंग निकालना है। जैसे कि मैं आपको इसके अंदर बताऊं, ये चीज पार्ट की हमें कॉन्क्रीटिंग निकालना होगी। ये वाला मेरा जो डाया है, ठीक है, इसके लिए हमें यहाँ पर से लेकर जो यहाँ तक का जो पार्ट है मेरा, ठीक है, ये वाले पार्ट की हमें यहाँ पर दोस्तों कॉन्क्रीटिंग करनी होगी। एक तो ये हो जाएगा, ठीक है, और उसके अंदर का दोस्तों जो हमारा पार्ट है वो ये वाला पार्ट हो जाएगा, यहां पर हमें करनी होगी, ठीक है। तो इसके अंदर की दोस्तों जो भी हमारा पार्ट है हमें वो हमें यहाँ पर करना होगा, ये पूरा पार्ट का अंदर का हिस्सा, ठीक है। तो जैसे कि आप देखोगे इसको हम अलग अलग पार्ट के अंदर डिवाइड कर लेंगे। तो सबसे पहले जैसे कि आप देखोगे, अब हम समझते हैं कि ये वाला जो मेरा पार्ट है दोस्तों, एक पार्ट मेरा ये हो जाएगा, यानी कि ये पूरा पार्ट जो है मैं यहाँ पर हम पार्ट वन ले लेंगे क्योंकि ये मेरा पूरा रेक्टेंगुलर पार्ट हो जाएगा। उसी के साथ साथ अगर हम बात करें तो आप एक देखोगे कि ये वाला पार्ट मेरा ट्रायंगल हम इसको कंसीडर करेंगे, और उसी के साथ साथ एक ट्रायंगल मेरा यहाँ हो जाएगा, और एक लास्ट वाला पार्ट हो जाएगा जो कि मेरा ये जो मेरा रेक्टेंगुलर पार्ट है, यानी कि जो मेरी बीम है ये कि मेरा पार्ट आ जाएगा। यानी कि हम इसको चार पार्ट के अंदर इसको हम यहाँ पर डिवाइड कर देंगे, ठीक है। फर्स्ट, सेकंड और थ्री एंड फोर, ठीक है, दो रेक्टेंगुलर ट्रायंगल के हो गए और दो हमारे रेक्टेंगुलर के हो गए। तो सर इसके अंदर हमें दो चीजों की जरूरत पड़ेगी। सबसे पहली चीज तो हमारा जो रेडियस है उसकी, ठीक है। और दूसरी चीज आपको बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगी कि इसमें हमें लेंथ निकालना होता है, ठीक है। इसके अंदर हमें लेंथ निकालना होता है, जो कि हमारे जो सर्कुलर के अंदर अगर हम सरफन सरकमफेरेंस की अगर हम लेंथ की बात करें तो इसके अंदर हमारा जो टू पाई are है वो हमें इसकी यहाँ पर जरूरत पड़ती है लेंथ निकालने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमें कैलकुलेट करना है दोस्तों वो हमारा क्या हो जाएगा इसके अंदर, यहाँ पर अब आपको जब भी हमेशा आप याद रखिएगा कि कभी भी हम सर्कुलर का लेंथ निकालते तो हमेशा आपको डायमीटर देखना होता है या रेडियस। तो हम यहाँ पर सर जो रेडियस से करेंगे। तो जैसे कि आप देखोगे सबसे पहले पार्ट हम बात करते हैं पार्ट वन की, यानी कि जो रेक्टेंगुलर वाला पार्ट है हम इसकी बात करते हैं। ये जो मेरा फर्स्ट वाला पार्ट है रेक्टेंगुलर का, इसकी हम बात करते हैं। तो दोस्तों इसके अंदर हमें क्या करना होगा, इसका हमें यहाँ पर रेडियस निकालना होगा सेंटर से कि उसका सेंटर से रेडियस हमारा कितना दिया हुआ है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा सेंटर है, ठीक है, यहाँ पर हमारा सेंटर है और हमारा जो रेडियस होगा, क्योंकि रेक्टेंगुलर पार्ट हमारा ये है, ये सेंटर का चाहे हमारा जो ऊपर का बीम होगा या इसका दोनों का सेंटर सेम होगा, ठीक है। तो हमें क्या करना है, अब इसका अगर मैं बात करूं इक्यावन हंड्रेड के मैं सेंटर पे आऊंगा क्योंकि ये मेरा डायामीटर है, तो मुझे यहां से लेकर इसके सेंटर तक यहां पर आना है, ठीक है। आप समझिएगा इसके सेंटर से, यानी कि इस यहां से लेकर मुझे इसके सेंटर तक मुझे यहां पर आना होगा। तो दोस्तों यहां पर हमें क्या करना होगा, इक्यावन का इक्यावन हंड्रेड का मुझे दोस्तों यहां पर हाफ करना होगा, ठीक है। उसके बाद यहां पर मुझे आठ सौ लेना होगा और यहां पर मुझे पाँच सौ का हाफ करना होगा, तो मैं इजीली आ जाऊंगा, ठीक है। अगर मैं रेक्टेंगुलर वन की अगर मैं दोस्तों बात करूं, आर वन की अगर मैं बात करूं, तो सबसे पहले जैसे देखोगे तो इसका मेरा हाफ हो जाएगा। अगर मैं इक्यावन हंड्रेड का हाफ करूंगा तो मेरा कितना हो जाएगा, ये आप मुझे कमेंट करके बताइए। तो इसका हो जाएगा मेरा two point double five zero अगर मैं इसको मीटर में ले रहा हूं, ठीक है। उसके बाद हम यहां से आ गए, फिर उसके बाद मुझे आठ सौ लेना है यानी कि पॉइंट एट हो जाएगा। और उसके बाद दोस्तों मुझे यहां पर सेंटर में आने के लिए मुझे पाँच सौ का हाफ करना होगा, यानी कि मेरा पॉइंट टू फाइव हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या है, जो हमारी यहाँ पर दोस्तों रेडियस हो जाएगी, अगर आप उसको प्लस करोगे तो प्लस करने के बाद वो कितनी होती है वो आप यहाँ पर कैलकुलेट इजीली कर सकते हो, ठीक है। तो इसकी जो दोस्तों जो रेडियस है हमारी कितनी हो जाएगी, थ्री पॉइंट सिक्स मीटर की हमारी ये रेडियस हो जाएगी, ठीक है। तो ये दोस्तों यहाँ पर हमारा क्या आ गया, जो मेरा रेडियस था रेक्टेंगुलर वाले पार्ट की वो हमारे यहाँ पर आ चुकी है। अब इसके अंदर दोस्तों हमें क्या रेडियस आ गई, अब हमें इसका क्या निकालना होगा, यहाँ पर हमें उसका जो लेंथ है वो हमें यहाँ पर निकालना होगा। अब सर्कुलर पार्ट है तो इसका हमें वॉल्यूम निकालना है, तो वॉल्यूम निकालने के लिए लेंथ इंटू ब्रेड्थ और इंटू हमें डेप्थ से काम चलाना होगा, ठीक है। तो दोस्तों लेंथ निकालने के लिए हमें रेडियस की जरूरत थी, रेडियस आ गया, इसकी रेडियस निकालोगे तो कितना आ जाएगा टू पाई are, ठीक है। तो टू मल्टीप्लाई में three point one four two और रेडियस हमारा कितना आ गया थ्री पॉइंट सिक्स। आप इसको कैलकुलेट कर सकते हो, इन सबको आप कैलकुलेट करोगे तो कितना आएगा, ये हमारा आ जाएगा twenty two point six two आ जाएगा, twenty two point six two metres के अंदर दोस्तों आ जाएगा। अब इसके अंदर हम लेंथ हमारी आ गई twenty two point six two आ गई। मल्टीप्लाई में दोस्तों ब्रेड्थ की अगर हम बात करें तो जो हमें ब्रेड्थ लेनी होगी दोस्तों, तो ब्रेड्थ हमें कितनी लेनी होगी, जो ब्रेड्थ है वो हमें ये पूरी लेनी होगी यहां से लेकर यहां तक की, यानी कि eight hundred plus five hundred plus six hundred। तो ये मेरा कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा नाइनटीन हंड्रेड, यानी कि वन पॉइंट नाइन। अगर आप देखोगे तो यहाँ पर भी आपको ये नाइनटीन हंड्रेड दिखेगा। तो ब्रेड्थ मेरी वन पॉइंट नाइन हो गई। और दोस्तों अगर मैं इसकी डेप्थ की बात करूं तो आप इजीली देखोगे इसकी डेप्थ हमारी कितनी दी है, टू फिफ्टी एम एम दी है, ठीक है। तो यहाँ पर हम मल्टीप्लाई में पॉइंट टू फाइव कर देंगे तो दोस्तों ये क्या आ जाएगा मेरा, ये हमारा आ जाएगा फर्स्ट पार्ट का कॉन्क्रीटिंग, जो कि हमारा मीटर क्यूब में निकलेगा। कैलकुलेशन के बाद कितना आएगा वो आप मुझे बता सकते हो। दोस्तों ये जो हमारा कैलकुलेशन बनेगा ये बन जाएगा मेरा ten point seven four cubic metre. यहां से हमारा जो कैलकुलेशन है दोस्तों वो हमारा यहां पर आ जाएगा, ठीक है। तो I hope आपको ये वाला जो पार्ट है रेक्टेंगुलर का पार्ट आपको समझ में आ गया, जो हमने ब्लू कलर से निकाला। तो दोस्तों मैं इसको यहाँ पर क्लियर कर दूंगा। अब दूसरा वाला दोस्तों हमें पार्ट निकालना होगा, कौन सा वाला जो हम बात कर रहे हैं अभी हमने रेक्टेंगुलर वाला पार्ट हो गया, अब हमें निकालना है दोस्तों ये वाला पार्ट, जो कि मेरा ये रेक्टेंगुलर का पार्ट है, ठीक है। अब इसके लिए दोस्तों अगेन हमें सेम चीज वही करना होगी कि यहाँ पर हमें रेडियस से सेंटर तक जाना होगा। तो इसके सेंटर तक जाने के लिए आप यहां से भी दे सकते हो, यहां से लेकर हम अंदर वाला पार्ट निकाल रहे हैं जो कि हमारा आठ सौ का पार्ट है, ठीक है, यानी कि ये मेरा आठ सौ का पार्ट है, आप यहां से भी देख सकते हो। तो इसके सेंटर से दोस्तों हमें इसके सेंटर तक आना है, इसके सेंटर तक आना है। तो इसके सेंटर तक आने के लिए हमें क्या करना होगा, अगेन जो हमने टू पॉइंट डबल फाइव निकाला था, या फिफ्टी वन हंड्रेड का अगर हाफ करो तो टू पॉइंट डबल फाइव आ जाएगा इसका, ये मेरा टू पॉइंट डबल फाइव आ जाएगा। और एट हंड्रेड का मेरा दोस्तों हाफ कितना हो जाएगा, पॉइंट फोर हो जाएगा। तो इन दोनों को प्लस कर देंगे तो यहाँ पर हमारा रेडियस निकल आएगा। तो अगर हम पार्ट टू की अगर हम बात करें, ठीक है, पार्ट टू की अगर हम बात करें तो यहाँ पर मेरा कितना आ जाएगा, radius two point double five आ जाएगा और उसके साथ प्लस में मेरा पॉइंट फोर आ जाएगा, ठीक है। इन दोनों को हम प्लस कर लेंगे तो कितना आ जाएगा, तो ये जो मेरा रेडियस आ जाएगा दोस्तों ये मेरा आ जाएगा two point nine five metre मेरा रेडियस आ जाएगा। ये आप ध्यान रखिएगा, ये हम रेडियस निकाल रहे हैं। तो अगेन क्यों रेडियस निकाल रहे हैं, क्योंकि हमारा सर्कुलर के अंदर है। सर्कुलर निकालने के लिए हमें लेंथ निकालना होगा, ठीक है, क्योंकि अल्टीमेटली हमारा length into breadth into depth होता है। लेकिन अब यहाँ पर मेरा length into breadth into depth नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, क्योंकि ये मेरा राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है। ट्रायंगल के लिए हमें अलग फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, जो कि हमारा एरिया ऑफ ट्रायंगल का यहाँ पर दोस्तों हमारा फॉर्मूला लगेगा, ठीक है। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल का दोस्तों जो फॉर्मूला होता है वो हमारा क्या होता है, वो होता है हमारा half into base into height, ठीक है। तो ये मेरा एरिया हो जाएगा और इसके अंदर मैं लेंथ का मल्टीप्लाई कर दूंगा तो यहाँ पर दोस्तों हमारा क्या आ जाएगा, यहाँ पर हमारा वॉल्यूम आ जाएगा, क्योंकि ये ऑलरेडी मीटर स्क्वायर में, उससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो मीटर क्यूब इजिली आ जाएगा। इसकी हम लेंथ निकालें तो दोस्तों कितना आ जाएगा, अगेन हमें टू पाई are से लेना होगा, तो इसको हम टू मल्टीप्लाई में three point one four two कर देंगे दोस्तों, और मल्टीप्लाई में जो हमारा रेडियस है वो हमारा कितना है टू पॉइंट नाइन फाइव, तो यहाँ हम टू पॉइंट नाइन फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे और इसको कैलकुलेट करके देखेंगे कि ये हमारा कितना आ रहा है। ठीक है दोस्तों, तो इसको आप कैलकुलेट करोगे तो ये आपका आ जाएगा eighteen point five three metre. ठीक है, अब इसके अंदर हम कैलकुलेशन में लगा देंगे, ये मेरी लेंथ आ गई तो मेरा कितना हो जाएगा दोस्तों, हाफ हो जाएगा। मल्टीप्लाई में दोस्तों इसका जो बेस है वो हमारा कितना होगा, अब आप बेस देखोगे तो दोस्तों ये मेरा है एट हंड्रेड, यहाँ से लेकर यहाँ तक आप देखोगे, इसको मैं किसी दूसरे कलर से कर लेता हूँ, यानी कि मैं इसको ब्लू से कर लेता हूँ, तो आप देखोगे दोस्तों तो ये मेरा दोस्तों एट हंड्रेड है। ठीक है, तो इसका जो दोस्तों जो हमारा बेस हो जाएगा वो मेरा कितना आ जाएगा, पॉइंट एट आ जाएगा, इसको मैं वन बाई टू कर लेता हूँ, और मल्टीप्लाई के अंदर दोस्तों हमारी इसकी जो हाइट है वो हमारी कितनी हो जाएगी, ये हमारी देखने वाली बात है। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करते हैं उसकी हाइट की, तो आप देखोगे कि यहाँ पर जो हमारी बीम की हाइट है दोस्तों वो कितनी आ रही है, यहाँ पर आप देखोगे इजीली तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा कि यहाँ पर आपको एट हंड्रेड की हाइट दे रखी है बीम की। ठीक है दोस्तों, इसका अगर हम बीम की बात करें तो ये मेरा एट हंड्रेड था। अब इसके अंदर आप देखोगे तो हमें दोस्तों यहां से लेकर यहां तक की हाइट चाहिए। ठीक है, हमें सिर्फ ये वाली हाइट चाहिए, तो इस हाइट के लिए हमें क्या करना होगा, अब ये मेरा दोस्तों पूरा एट हंड्रेड है, अब इस एट हंड्रेड में से हम ये टू फिफ्टी माइनस कर देंगे और इसमें से ये वाला जो पार्ट भी मेरा फोर हंड्रेड का होगा, तो इस फोर हंड्रेड को भी मैं यहाँ से माइनस कर दूंगा, तो ये वाला जो हमारा दोस्तों जो पार्ट बचेगा ये मेरा हो जाएगा वन फिफ्टी का हो जाएगा, यानी कि पॉइंट वन फाइव जीरो यहाँ पर मेरा हो जाएगा, जो कि मैं यहाँ पर आपको लिख देता हूँ। देखिए सबसे पहला मेरी जो बीम थी वो पॉइंट एट थी, पॉइंट एट में से दोस्तों हमने ये वाला पार्ट माइनस किया जो कि मेरा पॉइंट टू फाइव था। ठीक है, और उसके अंदर से उसके बाद हम ये वाला पार्ट भी हमारा कितना पॉइंट फोर है, तो हम यहाँ से पॉइंट फोर माइनस कर देंगे, तो जो मेरा रेक्टेंगुलर का पार्ट बचेगा वो मेरा पॉइंट वन फाइव का बच जाएगा। ओके, तो मेरा पॉइंट वन फाइव आ गया। तो दोस्तों इसकी जो हाइट है मेरी पॉइंट वन फाइव यहाँ पर हो जाएगी और इसके अंदर हम मल्टीप्लाई लेंथ से कर देंगे जो कि हमारा कितना है एटीन पॉइंट फाइव थ्री हमारा लेंथ आ जाएगा। तो इसको आप कैलकुलेट करोगे तो कितना आएगा वो हम देख लेते हैं। दोस्तों ये मेरा आ जाएगा one point double one cubic metre मेरा यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, तो हमने दोनों पार्ट की यहाँ पर कैलकुलेशन कर लिया, पार्ट वन का भी कैलकुलेशन कर लिया था और फिर पार्ट टू का भी हमने यहाँ पर कैलकुलेशन कर लिया था। अब हम दोस्तों आते हैं नेक्स्ट वाले पार्ट पे, यानी कि जो थर्ड हमारा जो ट्रायंगुलर पार्ट था उसके ऊपर हम यहाँ पर आते हैं। दोस्तों अब अगर हम थर्ड वाले पार्ट की बात करें, यानी कि अब हम कौन से वाले पार्ट की बात कर रहे हैं, अब हम ये वाले पार्ट की हम बात कर रहे हैं। ठीक है, इस वाले पार्ट की हम बात कर रहे हैं, तो अगेन हमें इसके सेंटर पे आना होगा।
यानी कि अगर हम बात करें इसके सेंटर पे किस तरह से हम आएंगे, तो यहाँ से लेकर इसके सेंटर पे हम यहाँ पर आना होगा। तो इसके सेंटर पे आने के लिए हमें यहाँ क्या करना होगा, सबसे पहले ये पार्ट हमें two point double five add करनी होगी, ठीक है। उसके बाद ये हमें एट हंड्रेड ऐड करना होगा, फिर फाइव हंड्रेड ऐड ऐड करना होगा, फिर उसके बाद इस पे सेंटर पे आने के लिए दोस्तों ये मेरा कितना हो जाएगा, पॉइंट थ्री, यानी कि तीन सौ एम एम मेरा हो जाएगा। इन सबको ऐड कर देंगे तो यहाँ से हमारा जो हमारा पार्ट थ्री है उसका रेडियस आ जाएगा, कितना आ जाएगा, जैसे two point double five plus के अंदर पॉइंट एट प्लस में पॉइंट फाइव एंड प्लस में पॉइंट थ्री। आप इसको कैलकुलेट करिएगा कितना आया, ठीक है, ये आ जाएगा मेरा four point one five metre आ जाएगा, ठीक है। अब अगेन इसको मैं यहाँ पर हटा देता हूँ, ठीक है, ये हमारा सारा रेडियस है उसका कैलकुलेशन हो गया दोस्तों। अब इसके अंदर यहाँ पर हमें देखना होगा कि इसका हमारा जो लेंथ बन रहा है वो कितना बन रहा है, तो हम टू पाई are लगा देंगे अगेन। तो यहाँ पर अगर हम इसका लेंथ देखें तो लेंथ के लिए हमारा कितना आ जाएगा, तो two into three point one four two multiply के अंदर रेडियस हमारा कितना आ जाएगा फोर पॉइंट वन फाइव। इसको आप कैलकुलेट करोगे, रेडियस निकाल लीजिएगा कितना आ रहा है, ये आ जाएगा twenty six point zero seven, twenty six point zero seven metre ये मेरी आ जाएगी लेंथ, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी जो लेंथ है दोस्तों वो हमारी आ चुकी है, लेंथ आ गई। अब दोस्तों अगेन आपको पता है कि ये मेरा क्या है पार्ट, ये मेरा है ट्रायंगुलर पार्ट। तो इसके अंदर दोस्तों हमें क्या करना होगा, अगेन हमें यहाँ से लेकर यहाँ तक की लेंथ देखनी होगी। एरिया है मेरा एरिया ऑफ ट्रायंगल, तो half into base into height, ठीक है, ये मेरा एरिया हो जाएगा, इंटू में लेंथ कर दूंगा तो मेरा वॉल्यूम निकल जाएगा। तो यहाँ से हम कैलकुलेट कर लेंगे। अब अगेन अगर हम हाइट देखें दोस्तों तो मेरी कितनी हो जाएगी, यह हमारी आठ सौ एम एम थी, ठीक है। आठ सौ एम एम में से दोस्तों हमने अगेन अगर मैं हाइट देखूं तो ये मेरा ढाई सौ हो जाएगा, ठीक है। फिर ये वाला पार्ट दोस्तों मेरा चार सौ हो जाएगा। क्यों चार सौ हो जाएगा, क्योंकि आप देखोगे यहां से लेकर यहां तक मुझे चार सौ दिया है, तो ये वाला कितना बचेगा, चार सौ बचेगा। तो यहां से मैं चार सौ माइनस कर दूंगा तो मेरा कितना आ जाएगा, ये डेढ़ सौ आ जाएगा, ठीक है। तो मैंने एम एम में कर दिया, आप चाहो तो इसको मीटर्स में हमने कैलकुलेट पॉइंट वन फाइव हमारा आ जाएगा, ठीक है। तो हाफ इंटू दोस्तों बेस अब मेरा कितना हो जाएगा इसके अंदर, पॉइंट सिक्स हो जाएगा और हाइट मेरी पॉइंट वन फाइव हो जाएगी। और दोस्तों लेंथ जो हमारी आई है वो हमारी कितनी आ गई है, वो हमारी twenty six point zero seven आ गई है। तो इन सबको हम यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देंगे और यहाँ पर हम इसका जो कैलकुलेशन है वो हम यहाँ पर कर लेंगे, ठीक है। कितना आ रहा है ये जरा कैलकुलेट हम करते हैं, तो वन पॉइंट वन सेवन दोस्तों इसका आ जाएगा, one point one seven cubic metre यहाँ पर हमारा जो कैलकुलेशन है वो हमारा यहाँ पर आ जाएगा। आगे बात करते हैं दोस्तों, एक लास्ट वाला हमारा पार्ट बचा है जो कि अब हमें दोस्तों जो कैलकुलेट करना है वो हमें इस वाले बीम से लेकर यहां तक कैलकुलेट करना है। ध्यान रखिएगा आप नीचे तक नहीं आएगा क्योंकि ऑलरेडी हमने इस वाले पार्ट को कैलकुलेट कर चुके हैं। दोस्तों जो हमें इसकी हाइट लेना होगी वो हम कितनी लेंगे, वो हमें यहाँ से एट हंड्रेड में से पूरी आठ सौ में से यहाँ से हमें ढाई सौ को माइनस करना होगा, यानी कि पॉइंट एट हंड्रेड में से पॉइंट टू फाइव को माइनस कर देंगे तो जो उसकी हाइट है दोस्तों कितनी आ जाएगी, उसकी हाइट हमारी पॉइंट फाइव फाइव आ जाएगी। यानी कि आपको यहाँ पर जो हाइट है वो आपको यहाँ पर पॉइंट फाइव फाइव लेनी होगी, इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगेन दोस्तों अब अगेन हमें यहाँ पर रेडियस की बात करनी होगी, तो अगेन हम यहाँ से इसके सेंटर से लेकर इसके सेंटर तक आएंगे, हम रेडियस निकाल लेंगे तो ये मेरा कितना हो जाएगा टू पॉइंट डबल फाइव, ये मेरा कितना हो जाएगा एट हंड्रेड और ये मेरा कितना हो जाएगा, ये मेरा पॉइंट टू फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो अगेन अगर हम पार्ट फोर की अगर हम रेडियस की बात करें दोस्तों तो कितना आ जाएगा मेरा two point double five plus के अंदर पॉइंट एट और प्लस के अंदर पॉइंट टू फाइव। इसको अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो कितना आता है हम वो देखते हैं। ये मेरा अगेन थ्री पॉइंट सिक्स आ जाएगा मीटर में, ठीक है। इसका हम टू पाई are लगा देंगे तो टू पाई are लगाइएगा कितना आ जाएगा, टू मल्टीप्लाई में three point one four two multiply में रेडियस हमारा थ्री पॉइंट सिक्स आ गया। तो इसको अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो कितना आएगा, ये हमारा आ जाएगा twenty two point six two, ठीक है, twenty two point six two metres के अंदर दोस्तों ये हमारी लेंथ आ गई है। तो ये आपको अच्छी तरीके से निकालना आ गया होगा, ठीक है। अब दोस्तों अब क्या मेरा रेक्टेंगुलर पार्ट है तो इसके अंदर हमें L into B into D करना होगा, सिंपल सा है, L into B into D कर देंगे तो रेक्टेंगुलर पार्ट है। तो लेंथ की अगर हम बात करें कितना आ गया twenty two point six two. Breadth की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर जो हमारा ब्रेड्थ है वो मेरा कितना है, आप देखोगे तो यहाँ पर हमें पाँच सौ ही लेना है, तो ये मेरा पाँच सौ आ जाएगा, ठीक है, पॉइंट फाइव। और डेप्थ की हम बात करें दोस्तों पॉइंट फाइव फाइव, ठीक है, तो पॉइंट फाइव हम यहाँ कर देंगे। तो इसको अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो हमारा कितना आएगा वो हम देख लेते हैं। तो ये मेरा आ जाएगा six point double two metre cube, ये हमारा कॉन्क्रीटिंग आ जाएगा। दोस्तों अगर आपको इसी तरीके से और भी चीजें इसके अंदर देखनी है, जैसे कि अगर आपको फाउंडेशन का देखना है उसका, अब इसका बार बेंडिंग भी होगा, बार बेंडिंग हमें किस तरह से करना है, फिर उसके ऊपर हमारा जो कॉलम्स है, जो हमारा बॉटम डोम आएगा, जो टॉप डोम आएगा, उसकी शटरिंग कैसे करनी है, उसके अंदर बार बेंडिंग शेड्यूल कैसे करना है। तो अगर आप ये भी सीखना चाहते हो मुझसे तो आप हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपने अभी तक एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है, और आप उसको हमारे गूगल प्ले स्टोर से भी आप डाउनलोड कर सकते हो, और हम यहाँ पर हमारे लिंक के अंदर भी आपको दे देंगे हमारा ऐप स्टोर से, ऐप स्टोर में जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। आप हमारे इस Over Head Tank के को भी आप आराम से वहां पर जाके देख सकते हो और हमारे साथ आप सीख सकते हो, ठीक है। और भी वहां पर काफी सारे आपको कोर्सेज मिलेंगे, जैसे कि आपको बिल्डिंग का कोर्स मिल जाएगा, ब्रिज का कोर्स मिल जाएगा, हाईवे का मिल जाएगा, जी प्लस इलेवन का आपको यहाँ पर बिल्डिंग का कोर्स में काफी सारे कोर्सेज मिलेंगे जो कि आपके कैरियर को काफी ज्यादा यहाँ पर बूस्ट करेंगे। तो चलते हैं इस सेशन के अंदर अगेन हम कंटिन्यू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमने जितना भी हमारा पार्ट था हमने सब कैलकुलेट कर लिया। एक बार हम सबको एक बार प्लस कर देते हैं और हम देख लेते हैं कि हमारी जो टोटल कॉन्क्रीटिंग है वो हमारे यहाँ पर कितनी बनी। तो दोस्तों अगर हम मैं यहाँ पर पार्ट वन की बात करूं तो यहाँ पर जो हमारा दोस्तों पार्ट वन बना था वो मेरा टेन पॉइंट सेवन फोर बना था।
अगर दोस्तों यहाँ पर हम पार्ट टू की बात करें तो जो मेरा पार्ट टू था उसका मेरा वन पॉइंट डबल वन था, इसको मैं थोड़ा हटा देता हूँ, तो ये मेरा वन पॉइंट डबल वन था। दोस्तों अगर मैं यहाँ पर पार्ट थ्री की बात करूं तो हमारा पार्ट थ्री का जो वॉल्यूम आया था वो मेरा वन पॉइंट वन सेवन आया था। और अगर मैं यहाँ पर पार्ट फोर की बात करूं दोस्तों, पार्ट फोर के अंदर हमारा जो वॉल्यूम आया था वो मेरा six point double two metre cube आया था। अब इन सबको अगर हम टोटल करते हैं तो हमारा दोस्तों कितना बनेगा, आप टोटल भी कर सकते हैं और कमेंट के अंदर आप इसका टोटल वॉल्यूम भी आप मुझे बता सकते हैं। दोस्तों अगर हम इसके टोटल की बात करें तो ये मेरा आ जाएगा nineteen point two four cubic metre यहाँ पर हमारा लग जाएगा। ये तकरीबन तकरीबन आपका बीस क्यूबिक मीटर तक आपका ये हमारा लग जाएगा। ठीक है, तो I hope ये अब इसके अंदर आपको सारी चीजें आ गई होंगी कि किस तरह से यहाँ पर हमने जो कॉन्क्रीटिंग का पार्ट है वो निकाला है। ठीक है, तो I hope आपको ये चीज अच्छी तरीके से डिटेल के अंदर समझ में आई होगी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज हमारे इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन जरूर बताइएगा, जिससे कि आगे जाके जितने भी वीडियोस हो वो आपके जरूर काम में आए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।